नमस्कार दोस्तों, हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं म्यूचुअल फंड से संबंधित। जी हाँ, अप्रैल 2024 में म्यूचुअल फंड में SIP SIP के जरिए मंथली निवेश का जो आंकड़ा है वो 20,000 करोड़ के पार कर गया है। अभी म्यूचुअल फंड में इन, इन्वेस्ट करने का बहुत ही ट्रेंड बढ़ता जा रहा है क्योंकि इसमें कम रिस्क है और हाई रिटर्न्स है। इसमें क्या होता है चलिए हम जान लेते हैं। देखिए, अप्रैल 2024 में म्यूचुअल फंड्स में SIP से मंथली निवेश का जो है वो आंकड़ा ये कितना पार कर, कर गया है, 20,000 करोड़ से अधिक का पार कर गया है। उससे संबंधित है। देखिए, association of mutual funds in India AMFI की ओर से जारी आंकड़ों के मुताबिक अप्रैल महीने में जो SIP के जरिए म्यूचुअल फंड्स में निवेश हुआ है वो बीस हजार तीन सौ इकहत्तर दशमलव सैंतालीस करोड़ का निवेश हुआ है। समझिए इस बात को, जो association of mutual funds in India है AMFI, इसके अकॉर्डिंग ये कह रहा है कि ये जो मंथली में मतलब एक मंथली में निवेश हुआ है वो बीस हजार तीन सौ इकहत्तर दशमलव सात करोड़ रुपए हुआ है। ये सबसे अधिक है अभी तक का। पिछले साल इसी महीने में SIP के लिए मतलब 2023 में जो अप्रैल में अप्रैल में निवेश हुआ था वो मात्र तेरह हजार सात सौ अट्ठाईस करोड़ इन्वेस्ट किए गए थे। जो अब हम बात करें अप्रैल 2024 की तो अड़तालीस दशमलव तीन नौ परसेंट ज़्यादा है, ठीक है ना। ये है, इसके बारे में हम पॉइंट टू देखते हैं। देखिए, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान SIP क्या है पहले ये समझ लेते हैं। म्यूचुअल म्यूचुअल फंड म्यूचुअल फंड्स में पैसा लगाते हैं। म्यूचुअल फंड्स में कई तरीके की स्कीम, कई तरीके की योजना है, उसमें एक SIP रहती है जिसमें क्या होता है, systematic investment plan SIP mutual fund द्वारा जारी एक निवेश योजना पद्धति है जिसमें कोई एक मुश्त निवेश करने के बजाय समय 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 पर निश्चित अंतराल पर, जैसे कि एक महीने में एक बार म्यूचुअल फंड योजना में एक निश्चित राशि का निवेश कर सकता है। देखिए, वैसे जो SIP रहता है जो मंथली बेसिस पर रहता है, मतलब लंबसम, एक तो लंबसम होता है, लंब सम, ठीक है, एक होता है लंबसम और एक होता है SIP, ठीक है। अब SIP की जो किस्त की राशि है वो कम से कम पाँच सौ रुपये प्रति माह हो सकती है, ठीक है। तो ये होता है SIP. एस आई इसके SIP के जरिए निवेश करने का जो बढ़ रहा है, बहुत ही ट्रेंड बढ़ रहा है, ठीक है। ये इसमें करना भी चाहिए। क्या है कि यदि आप एक हज़ार रुपये पर मंथ बचाते हो, तीस मतलब तीस दिन में, तीस दिन में लगभग सौ से दो सौ रुपये तो बढ़ने की गारंटी इसमें होती है, चाहे जैसा मार्केट हो। यदि मार्केट आपका ख़राब है तो कभी कम हो जाता है, लेकिन फिर मार्केट सही होने पर फिर से भी बढ़ने लगता है। तो ये होता है SIP, ठीक है। इसमें आप डेली पैसे नहीं लगाएंगे, आप उसमें मंथली बेसिस पर करेंगे। जिस प्रकार से आप बीमा वगैरह करते हैं उसी प्रकार से है। देखिए म्युचुअल फंड क्या होता है। म्युचुअल फंड एक निवेश माध्यम है जहां कई निवेशक एक अवधि में अपनी पूंजी पर रिटर्न्स अर्जित करने के लिए अपना पैसा जमा करते हैं। देखिए वही होता है म्युचुअल फंड। म्युचुअल फंड अब जो स्टॉक मार्केट है, शेयर मार्केट है, उससे कई स्कीमें हैं जिसमें एक म्यूचुअल फंड्स भी आता है। म्यूचुअल फंड्स में एक फंड प्रबंधक होता है जो फंड के निवेशों को निर्धारित करता है और लाभ और हानि का हिसाब करता है। देखिए मैं आपको बता देता हूं, जैसे कि माना कि आपने Paytm Money ऐप से Paytm Money ऐप से आपने निवेश किया, एक हज़ार रुपये निवेश कर दिया, ठीक है, म्यूचुअल फंड में SIP के जरिए। अब जो इसका फंड मैनेजर होगा, एफएम होगा, वह एक हज़ार रुपये आपके कई कंपनियों में लगाता है, एक जगह न लगाकर कई कंपनियों में लगाता है, ठीक है ना। जिससे कि यदि इसको नुकसान हो रहा है तो दो में से रिटर्न्स मिल जाए, यदि दो को हो रहा है तो कम से कम एक में रिटर्न्स मिल जाए। ऐसा कभी नहीं होता है कि सभी कंपनियों में रिटर्न्स ना मिले। मतलब कुछ अब म्यूचुअल फंड में आप पैसे लगाते हैं तो कुछ परसेंट के हिसाब से आपको रिटर्न्स मिलता है, मतलब आपको ये कहें कि इंटरेस्ट मिलता है, ब्याज मिलता है, यही होता है म्यूचुअल फंड, ठीक है ना। और ये जो जैसे कि मैंने आपको बताया है कि Paytm Money, Paytm Money, ठीक है, इसका फंड मैनेजर होगा, वही हिसाब किताब सारा लाभ और हानि का हिसाब किताब रखता है, ये होता है। इस प्रकार से प्रोसेस चलती है। वैसे स्टॉक मार्केट, शेयर मार्केट की जो टर्म्स है वो इतनी आसानी से नहीं समझी जा सकती हैं, लेकिन आप जितना मैं बता रहा हूँ आप उतना ध्यान रखें। फिर धीरे धीरे आपको म्यूचुअल फंड और शेयर मार्केट से वीडियो अपलोड होते रहेंगे तो आप धीरे धीरे उसे समझते जाएंगे।
SIP निवेश में इस साल से अप्रैल 2024 में म्यूचुअल फंड का total asset under management AUM सत्तावन दशमलव टू सिक्स लाख करोड़ रहा है, जो मार्च में केवल तिरपन दशमलव फोर ज़ीरो लाख करोड़ था। अब यहाँ बात देखो, नए टर्म्स की बात आती है, म्यूचुअल फंड का टोटल असेस्ट अंडर, ये ये जो होता है, देखिए निवेशक है, इन्वेस्टर है, निवेशक है, इन्वेस्टर है, उसने जो पैसा लगाया है, उसने जो मनी लगाई है, उसका, उस पर जो परसेंटेज रिटर्न्स मिला है या फिर हानि हुई है, कुछ भी है, रिटर्न्स हुआ है, उसे मिला के ये पूरा फंड का टोटल असेस्ट अंडर होता है। मतलब टोटल होता है, देखिए मैनेजमेंट ए यू एम या असेस्ट अंडर मैनेजमेंट वह कुल राशि है जो म्यूचुअल फंड योजना के पास होती है। म्यूचुअल फंड हाउसेस की ओर से होल्ड की गई सिक्योरिटी की करंट मार्केट वैल्यू को asset under management A U M कहा जाता है, ठीक है ना। अब मतलब जैसे कि आपने पूरा पैसा, आपने पैसा लगाया, कई निवेशक, हजारों निवेशक हैं, उनसे जो रिटर्न्स मिला हुआ है वह भी आपका मार्केट में SIP में जो पैसा लगाया है तो वह फंड का टोटल असेस्ट अंडर होगा। मैं समझता हूं दोस्तों आप समझ गए होंगे, मतलब जो पैसा लगाया है उस पर आपको फायदा हुआ है वह मिला के आपका ये फंड का total asset under management AUM बनता है, जो कि सत्तावन दशमलव टू सिक्स लाख करोड़ रहा है, मतलब सत्तावन दशमलव दो छः लाख करोड़ रहा है, जो कि मार्च में पाँच तिरपन दशमलव चार जीरो लाख करोड़ था। ओपन एंडेड इक्विटी फंड में नेट इनफ्लो 16 परसेंट कम हुआ है। देखिए ये ओपन एंडेड होता है, ये क्लोज एंडेड इक्विटी फंड होता है। ओपन एंडेड में आप कभी भी फंड लगा सकते हैं, कभी भी निकाल सकते हैं, ये होता है इसमें। ए एम एफ आई के आंकड़ों के मुताबिक अप्रैल में open ended equity fund net inflow में करीब 16 परसेंट की गिरावट हुई है। इससे कोई मतलब नहीं है। अठारह हजार नौ सौ सत्तर करोड़ रुपए का इसमें निवेश आया है, जबकि एक महीने पहले मार्च 2024 में ओपन एंडेड इक्विटी फंड में 22 करोड़ 633 करोड़ रुपए का निवेश इसमें आया था। ये आंकड़ा बहुत ही जरूरी है, समझ रहे हैं बात को। Paytm Money मोबाइल ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। वहां से आप ये डीमेट अकाउंट खुल जाएगा, उसके बाद म्यूचुअल फंड में या अन्य फंड में पैसा लगा सकते हैं। उसके लिए हमने हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया है। वैसे ये जो नंबर है, ठीक है, इस पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। ओपन एंडेड इक्विटी फंड निवेशक किसी भी कार्य दिवस पर स्कीम के मौजूदा नेट असेस्ट वैल्यू या एनएवी पर फंड हाउस से यूनिट खरीद या भुगतान बना सकता है। देखिए अब यहाँ पर नेट असेट वैल्यू एन ए भी आ गई है, मतलब कोई भी कंपनी है, कोई भी कंपनी है उसकी जो प्रतिदिन की वैल्यू है उसके हिसाब से ही ओपन एंडेड इक्विटी फंड में निवेश होता है, जिसे यूनिट कहा जाता है, ठीक है ना। इसमें चलिए इसमें बता देता हूं मैं, म्यूचुअल फंड में निवेश के प्रति यूनिट के आधार पर एनएवी को तय किया जाता है। इसमें क्या होता है कि जैसे कि जो टोटल निवेश किया हुआ है, चाहे वो बॉन्ड हो किसी भी माध्यम से है, और उस पर जो खर्चा हुआ है, ठीक है ना, स्पेंड हुआ है, और उसको भागित देंगे हम जो भी यूनिट है, यूनिट इन्वेस्ट इन्वेस्टर ने जो भी यूनिट की है, तो हमारा एनएवी उसका निकल आ जाता है किसी भी कंपनी का। प्रति यूनिट एनएवी निकालने के लिए म्यूचुअल फंड के पास जो कुल जमा रकम समेत पोर्टफोलियो के सभी शेयरों के बाजार भाव के कुल योग में से देनदारियों को घटाने के बाद बकाया जो बचता है उस यूनिट की कुल संख्या से भाग करके जो संख्या आती है वह एनएवी होती है। जैसे कि आ, मतलब पूरी देनदारी के बाद दस करोड़ रुपए हैं, ठीक है ना, मतलब सौ है, सौ रुपये मान के चलो, और आपके पास दस यूनिट है, ठीक है ना, तो आपकी जो एनएवी होगी वो दस रुपये होगी। क्लियर, ये होती है एनएवी। अब अब जो एनएवी ये आएगी उसी के हिसाब से आप पैसा लगा सकते हैं। यदि आपको एनएवी दस रुपये है तो आपको पाँच यूनिट लगाना है तो आपको पचास रुपये लगाना पड़ेंगे। इस प्रकार से होती है एनएवी। और एनएवी ये प्रति यूनिट प्रतिदिन पता चलता है एनएवी कितनी है, ठीक है। अप्रैल 2024 में म्यूचुअल फंड SIP अकाउंट की संख्या आठ दशमलव सात जीरो करोड़ पहुंच पहुंच चुकी है, जो मार्च 2024 में आठ दशमलव तीन नौ करोड़ रुपए थी। अप्रैल में म्यूचुअल फंड फोलियो की संख्या अठारह दशमलव चौदह करोड़ उच्चतम पर पहुंच गई है। इस महीने में नए SIP की संख्या तिरसठ ये तिरसठ लाख चौंसठ हजार नौ सौ सात रही है, पूरी रही है। तो SIP, चाहे SIP जो मंथली बेसिस पे की हो या किसी बेसिस पे की हो, लेकिन जो SIP की संख्या रही है वो तिरसठ हजार तिरसठ लाख सॉरी तिरसठ लाख चौंसठ हजार नौ सौ सात रही है दोस्तों। देखिए ये ओके, ये तो क्लियर है। पोर्टफोलियो की संख्या मतलब टो, टोटल नंबर ऑफ जितने पोर्टफोलियो बने हैं। अब देखिए जो हम पैसे लगाते हैं म्यूचुअल फंड में, कई तरह की जो योजना रहती हैं, जैसे मल्टी कैप फंड्स, इसमें कई तरह की जो कंपनी रहती हैं वह रहती हैं, इसकी क्राइटेरिया होता है, मैं आपको बाद में बताऊंगा। मैंने कहा है कि म्यूचुअल जो शेयर मार्केट है उसको एक दिन में समझना आसान नहीं होता है, धीरे धीरे हम बताएंगे। जब लार्ज कैप फंड्स के हम बारे में बताएंगे तो जो मल्टी कैप फंड्स की स्कीम में सबसे ज़्यादा हुआ है दो हज़ार सात सौ तेईस दशमलव सतासी करोड़ रुपए इतना निवेश हुआ है सबसे दो दो हज़ार सात सौ तेईस दशमलव सतासी करोड़। क्लियर? इतना निवेश आया है, वो भी मल्टी कैप। देखिए ये जो लार्ज कैप है वो तीन सौ सत्तावन दशमलव छप्पन करोड़, ला, लार्ज एंड मिड कैप दो हज़ार छः सौ अड़तीस दशमलव इक्यानवे करोड़, मिड कैप फंड्स एक हज़ार सात सौ तिरानवे दशमलव जीरो सात करोड़, स्मॉल कैप फंड्स दो हज़ार दो सौ आठ दशमलव सात करोड़, डिविडेंड यील्ड फंड्स तीन सौ इकतालीस दशमलव तीन पाँच करोड़, वैल्यू काउंटर फंड्स एक हज़ार नौ सौ छियासी दशमलव तिहत्तर करोड़। देखिए ये अलग अलग स्कीम होती हैं, उसमें कंपनी शामिल होती हैं और जो देखिए जैसे कि हम बात कर रहे हैं स्मॉल कैप फंड्स, तो इसमें भी बहुत होता है। जब ज़्यादा अब निवेश होता है वो मल्टी कैप फंड्स में करते हैं, जब स्मॉल कैप होता है तो वो इसमें करते हैं, स्मॉल कैप फंड्स में मतलब कम होता है। ये ये ज़रूरी नहीं है। देखो रिस्क तो हाई रिस्क जो मल्टी कैप फंड्स होती है उसमें भी रहती है, इसमें भी रहती है। रिस्क तो कहीं भी होता ही है, लेकिन जितना आप रिस्क उठाएंगे उतना फ़ायदा भी होगा। म्युचुअल फंड में आप तुरंत पैसे ना निकालें लगाकर और इसमें लगा रहने दीजिए। कभी-कभी इसमें करोड़पति से भी अधिक लोग बन गए हैं, समझ रहे? करोड़पति मतलब ऐसा नहीं है कि करोड़पति बने, पाँच करोड़पति, समझ रहे? ये कहने का मतलब। तो आप समझ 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 सकते हैं जो मैं बात बोल रहा हूँ कि जैसे कि म्युचुअल फंड में आपके पास पैसा है और आप दो तीन हज़ार रुपये भी बचाते हो, एक हज़ार रुपये भी बता बचाते हो तो ये भी रिटर्न्स देगा, आपका पैसा कहीं भी जाने वाला नहीं है दोस्तों, ठीक है ना। देखिए यदि आप डीमेट अकाउंट खोलना चाहते हैं तो हमारे इस नंबर पर व्हाट्सअप करें, वहां से लिंक आएगी। Paytm Money का ऐप डाउनलोड कर कर, Paytm Money का ऐप कभी भी ये जो है वो बंद नहीं हुआ है, वो तो केवल अकाउंट ओपन का बंद हुआ है। पेटीएम का ये सबसे अच्छा है और ये अच्छा रिटर्न देता है, आपको एक परसेंट रिटर्न ज़्यादा मिलेगा Paytm Money में, ठीक है ना। कोई समस्या होती है तो आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दी गई है, जहां से आप हमारे लिंक से करेंगे तो आप हम आपको हेल्प कर पाएंगे। आपको किसी प्रकार की कोई असुविधा होती है तो हम आपको गाइड करेंगे, ठीक है ना दोस्तों। Paytm Money में आप अकाउंट खोल सकते हैं, बहुत अच्छा है ये, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलने ही वाली है दोस्तों। तो हम आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और हमने समझाने की कोशिश की है। हम शेयर मार्केट से संबंधित प्रत्येक दिन एक वीडियो ज़रूर अपलोड किया करेंगे हम अपने इस चैनल पर दोस्तों। तो यदि आपको हमारा यह चैनल अच्छा लगता है तो आप इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें दोस्तों। और यदि अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें दोस्तों। हमारा यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। किसी भी समस्या के लिए आप कोई भी सजेशन के लिए हमें आप कमेंट भी कर सकते हैं। हमारा यह वीडियो देखने के लिए पुनः धन्यवाद दोस्तों।